हालो पीपल वेल्कम तो इविद्याती जोच इन दिस इस मैंसी और आज इस सेशन में मैं आपको वाइप प्रिंस के बारे में बताऊंगी अभी तक हमनी इमिजेस में बहुत सारी एजेस्में लेयर एड़ की हैं अब हम उससे एक स्टेप आगे जाएंगी मैंने आपको बताया कि इस इमेज़ में यहां पर यहां पर जो फ्लाअर इसमें मुझे वाइब्रेंज एड़ करना है और लेंड सी उससे हम कैसे करते हैं सबसे पहले मुझे कुछ बिश्यक साचुरेशन करना हो या वाइब्रेंज करना हो तो मुझे सेलेक्ट करना होगा जि जो रह रहा है उसको हम बाद में करक्क कर सकते हैं जिसके यहाँ पर पर पार्ट रहागिया तो मैं उसे आड कर लोंगी ऑगर हैर युज एक्सरा पार्ट अडुगया इसको अडुए है इसको अडुए हो इसकोश्ट्राक करने की आ प्रेस अल्ट and then I'll start dragging जो पार्ट मुझे सेलेक नहीं करना मैं उसको हटा दूँगी fine now after this अगर मुझे इसमें saturation add करना है सबसे पहले तो जो हम करते हुए आ रहे है this part is also left so I'll select this now अगर saturation add करना है so हम इसमें जैसमें layer add करते है hue and saturation now इसे हम इतना ज्यादा इसे use कर चुके है that now we are bored of it but still let's see अगर मैं इसमें saturation increase करते हूँ पहली बात तो आपको पीछे live effect दिख रहा होगा कि इसमें क्या हो रहा है and if I go too far तो आप देखो कि इसमें saturation effect इतना ज्यादा bold होके आ रहा है इसकी आप corners देखोगे तो ऐसे लग रहा है burn हो गए है fine so I'll close this now अभी हमने saturation add के now I'll tell you कि vibrance कैसे इससे different होता है so सबसे पहले तो इसको height कर देंगे हम ताकि हम vibrance layer add कर सके now vibrance add करने के मुझे इस selection same चाहिए अभी से दुबारा select करने की जगा I'll press control and जो यहां पर mask है मैं इस पर click करूंगी तो हमें वो selection फिर से मिल जाएगा now this time I'll add vibrance so I'll click on this and click on vibrance now अब देखोगे यहां पर भी saturation का option है and vibrance का option है अगर मैं saturation को increase करती हूं तो आप देखोगे यहां पर वैसे तो effect आरह है बड जितना वो वाला saturation दा उतना effect नहीं आ रहा so I'll keep it to zero again and now let's see vibrance क्या करता है if I increase this तो आप देखोगे यहां पर जो saturation का effect और जो vibrance का effect है उसमें बहुत जादा difference है यह काफी pleasant है और वो काफी harsh था vibrance को अगर मैं सबसे कम कर दू so you will see के जब हम saturation को एकदम decrease करते हैं तो वो black and white effect आ जाता है fine so we will increase this and now अगर हमें difference देखना है so सबसे पहले तो हमारे पास यह लेयर थी जो हमारा main image थी जब हमने इसमें saturation add किया तो उसका यह effect और and जब हमने vibrance add किया तो उसका यह effect और so now you will understand कि vibrance or saturation में क्या difference होता है and I am sure कि आपको पता चलेगा कहां पे आपको vibrance यूज करना चाहे and कहां पे कितना saturation required है so this is it for this session see you again in the next session bye-bye